Hello everyone, my name is Ketan Sarawagi and I welcome you all over the online platform of Civil Panda. Friends, हमारी इस यूनिट नाइन की के तहत हमने ऑलमोस्ट कई सारे टॉपिक्स जो हैं वो कवर कर दिए हैं। इसी सीरीज के तहत आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं that is cyber security. Friends, यदि मैं आपसे इस टर्म की बात करूं साइबर सिक्योरिटी, तो ये दो शब्दों से मिलकर के बना है। यदि हम बात करते हैं साइबर, तो साइबर का तात्पर्य होता है related to computer and computer network, right. तो जब भी हम कंप्यूटर या कंप्यूटर नेटवर्क की सिक्योरिटी की बात करते हैं, यदि हम इसके प्रोटेक्शन की बात कर रहे होते हैं, तो यही क्या कहलाता है, यही कहलाता है साइबर सिक्योरिटी। यदि हम कंप्यूटर या कंप्यूटर नेटवर्क को एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं तो उसे हम कंप्यूटर सिक्योरिटी या साइबर सिक्योरिटी के नाम से जानते हैं। तो चलिए एक प्रॉपर डेफिनेशन को देख लेते हैं कि आखिर क्या होती है cyber security. Cyber security can be defined as the method to protect server, mobile devices, networks, computer, electronic system and data from the malicious attack. जितने भी विशिष्ट तरह के साइबर अटैक्स परफॉर्म किए जा सकते हैं उन सबसे यदि हम किसी कंप्यूटर, मतलब यूं कहें कि एंड यूजर, किसी नेटवर्क या किसी अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को यदि प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे होते हैं, उसको सिक्योर कर रहे होते हैं, तो वही जो टेक्निक कहलाती है that is security measures और सिक्योरिटी साइबर सिक्योरिटी कहलाती है। Cyber security is also known as information technology security. इसे हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सिक्योरिटी के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा हम इसे इलेक्ट्रॉनिक इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, इसके सिनोनिम्स जिसे है ना, इसको अलग जगह से अलग शब्दों में भी बयान किया जा सकता है, इनका उपयोग किया जा सकता है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सिक्योरिटी, तो बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, सेम बात है, बिल्कुल साइबर सिक्योरिटी की बात हो रही है। अब हम जानते हैं कि आखिर साइबर सिक्योरिटी कितने प्रकार की होती है, कितने तरह की ये साइबर सिक्योरिटी हो सकती है। हम देखते हैं कि साइबर सिक्योरिटी को मेनली फाइव टाइप्स में डिवाइड किया जा सकता है, पांच अलग अलग तरह में डिवाइड किया जा सकता है। तो first thing is network security. ध्यान से समझें, network security involves controls and the measures designed to protect your networking infrastructure. जो भी नेटवर्क का मेन इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको सिक्योर करने के लिए नेटवर्क सिक्योरिटी को किया जाता है, यूटिलाइज किया जाता है। बहुत अच्छे यदि एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करें तो जैसे कि यदि हम अपना वाईफाई हॉटस्पॉट क्रिएट करते हैं, मान के चलते हैं हम हॉटस्पॉट क्रिएट करते हैं, तो हॉटस्पॉट में हमेशा आपको एक पासवर्ड एंटर करने के लिए बोलता है, मतलब कहीं ना कहीं उसको पासवर्ड प्रोटेक्टेड बनाने की बात की जाती है, राइट। यदि मैं आपसे बात करता हूँ पासवर्ड प्रोटेक्टेड सिस्टम की या फिर यूं कहें नेटवर्क की, तो वही किसका हिस्सा है, नेटवर्क सिक्योरिटी का हिस्सा है। क्यों? क्योंकि आपने अपने नेटवर्क में कौन कौन उसे उपयोग कर पाएगा, इस चीज के लिए उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाया है, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को सिक्योर किया है with the help of this password. अब ये पासवर्ड आप डब्ल्यू पी ए लेते हैं, ठीक है, डब्ल्यू पी ए ले रहे हो, डब्ल्यू पी ए टू की सिक्योरिटी ले रहे हो या फिर डब्ल्यू पी ए थ्री की सिक्योरिटी ले रहे हो, ये आप पर निर्भर करता है। मतलब किस लेवल का आप सिक्योरिटी मैकेनिज्म उसके ऊपर अप्लाई कर रहे हैं, ये निर्भर करता है कि किस लेवल की आप सिक्योरिटी उसके ऊपर लगा रहे हैं। बात समझ में आ गई? तो कुल मिलाकर के जब भी आप अपने नेटवर्क को कि जो जो मेन नेटवर्क का आपका स्ट्रक्चर है, जो बेसिक फ्रेमवर्क है, उसको किस तरीके से सिक्योर रखते हो, यही क्या कहलाता है, नेटवर्क सिक्योरिटी के अंतर्गत कंसीडर किया जाता है। अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन सिक्योरिटी की। यदि मैं आपसे एप्लीकेशन सिक्योरिटी की बात कहूं तो जैसे आपने जब हम मालवेयर्स पढ़ रहे थे तब हमने बात की थी वायरस की, याद होगा आपको वायरस, है ना। वायरस को एक जगह से दूसरी जगह या एक डिवाइस से दूसरी जगह डिवाइस में ट्रांसमिट होने के लिए किसी एप्लीकेशन या किसी होस्ट फाइल की आवश्यकता होती है। यदि मैं आपसे बात कर रहा हूं कि एप्लीकेशन सिक्योरिटी वो क्या करेगा, it involves the continuous take measures to ensure that all the application properly secure. मतलब जो भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर रहे हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम में, भले ही वो फ्री सॉफ्टवेयर अवेलेबल क्यों ना हो, उसको सिक्योरली चेक करने की आवश्यकता होती है कि either it is secure और नॉट. मतलब उसके साथ कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई वायरस अटैच होकर के आपके कंप्यूटर सिस्टम में आ जाए और फिर यदि आप उसने आपने उस सेटअप को रन किया तो उस सेटअप के रन होने के साथ ही साथ वो वायरस भी एक्टिवेट हो जाए। तो इसका मतलब साफ है, एप्लीकेशन सिक्योरिटी के दो हिस्से डिवाइड होते हैं। पहला तो जो आप डाउनलोड कर रहे हैं, जो सॉफ्टवेयर आप डाउनलोडिंग कर रहे होते हैं, उन सॉफ्टवेयर की डाउनलोडिंग के तहत आपको उसको चेक करना होता है कि either they are good और not, first thing. Second thing, आपके जो भी एप्लीकेशंस यदि आपने डाउनलोड कर रखे हैं या आप उसे यूटिलाइज कर रहे हैं अपने कंप्यूटर सिस्टम में, तो ड्यूरिंग डेवलपमेंट जब वो डेवलप किए जा रहे थे, जब वो डिजाइन हो रहे थे, तब यदि किसी भी तरह की कोडिंग के दौरान कोई लूप होल्स रह जाते हैं तो उन लूप होल्स को जो एक रेपुटेड कंपनीज होती हैं उन लूप होल्स को दूर करती हैं with the help of update. मतलब वो अपडेट लॉन्च करती हैं समय समय पर, जैसे जैसे वो यूजेज होता चला जाता है उस एप्लीकेशन का, वैसे वैसे उनको लूप होल्स पता चलते जाते हैं। मतलब हमारे एप्लीकेशन में ये कमी थी, ये गड़बड़ी थी, इस जगह के द्वारा कोई भी जो ऑफेंडर है वो इन्वेड कर सकता है डिवाइस में इस एप्लीकेशन का सहारा लेते हुए। तो उसने क्या किया, वो क्या करती है, अपडेट पैच फाइल्स लाती है। वो अपडेट पैच फाइल्स को जैसे ही आप अपने मोबाइल डिवाइस में या किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में डाउनलोड करके अपने एप्लीकेशन को अपडेट करते हैं, तो वो यदि लूप होल्स पहले से मौजूद आपके डिवाइस में हैं, ऐसे समय पर वो लूप होल्स फुलफिल हो जाते हैं, मतलब वो सॉर्ट आउट हो जाते हैं, वो एरर्स अब खत्म हो चुकी है। इसका मतलब ये हो गया कि आपका डिवाइस और अधिक सुरक्षित है। मतलब कोई भी ऑफेंडर उन लूप होल्स का इस्तेमाल करते हुए बैकडोर ओपन नहीं कर सकता या आपके कंप्यूटर में इन्वेड नहीं कर सकता। तो ये कहलाई एप्लीकेशन सिक्योरिटी, इसे हम एप्लीकेशन सिक्योरिटी के अंदर कंसीडर करते हैं। अब हम बात करते हैं क्लाउड सिक्योरिटी।
अब हमने अपना डेटा जो है वो इंटरनेट पर मौजूद एक स्पेस में रखा हुआ है। इंटरनेट पर मौजूद जो एक फ्री स्पेस है जहां पर आपने अपना डेटा स्टोर किया था या बैकअप लिया था, अब उस जगह को ही सुरक्षित रखना अत्यंत आवश्यक है। यदि वो वो क्लाउड ही सिक्योर नहीं होगा तो कैसे आप मान सकते हो कि आपके डेटा की इंटीग्रिटी बनी रहेगी, डेटा की अवेलेबिलिटी हमेशा बनी रहेगी। मतलब जब आपको आवश्यकता पड़े तो वो डेटा तुरंत ही आपको अवेलेबल हो जाएगा या वो डेटा किसी और दूसरे व्यक्ति के साथ शेयर नहीं किया जाएगा। तो ऐसे समय पर क्लाउड सिक्योरिटी काम करती है। Cloud security helps business monitor and protect sensitive data on cloud based resources. कई सारे जो बिजनेसेस या ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जिनके अलग अलग मल्टीपल सिटीज में या मल्टीनेशनल कंपनीज जो होती हैं, ये अपने डेटा को एक क्लाउड स्टोर में रखती है। क्यों? क्योंकि अलग अलग जो डिपार्टमेंट्स इनके अलग अलग सिटीज में मौजूद हैं उनको सेम डेटा की आवश्यकता हो सकती है। तो ऐसे समय पर ये क्या करती हैं, अपने जो मेन डेटाज होता है, जो बेसिक डायरेक्टरीज होती है, उनको क्लाउड पर स्टोर कर देती है। क्लाउड पर स्टोर करने से यह फायदा होता है कि अलग अलग जगह अलग अलग इंडिविजुअल तौर पर उन्हें फाइल शेयरिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती। सीधे क्लाउड में उनके सर्वर पर उन्होंने डेटा स्टोर कर दिया डेटा बैंक की तरह, और वहां से जब जिसको आवश्यकता पड़ी वो उसको यूटिलाइज कर लेता है। परंतु यदि ये जगह ही सिक्योर ना रह जाए तो ऐसे समय पर ये कितना खतरनाक हो सकता है किसी कंपनी, किसी ऑर्गेनाइजेशन या किसी गवर्नमेंट के लिए। तो ऐसे समय पर हमें क्लाउड सिक्योरिटी की आवश्यकता पड़ती है। इस क्लाउड सिक्योरिटी की तरह की यहाँ पर हम एनक्रिप्शन मैकेनिज्म का इस्तेमाल करते हैं, या दूसरे तौर पर कहूं तो क्रिप्टोग्राफी टेक्निक का हम इस्तेमाल करते हैं कि ये जो पूरा डेटा है वो पूरा स्टोर होगा किस फॉर्मेट में, क्रिप्टो क्रिप्टेड एनक्रिप्टेड फॉर्मेट में सेव होगा, है ना, मतलब सुरक्षित संग्रहित भी किया गया है। तो ऐसी लैंग्वेज में इस रूप में किया जाएगा कि उसे किसी दूसरे पार्टी के द्वारा, कोई थर्ड पार्टी यदि भी कर देती, यदि डेटा थेफ्ट हो भी जाता है तो ऐसे समय पर वो इंफॉर्मेशन का यूटिलाइज वो नहीं कर सकता। ठीक है, ऐसे बहुत सारे ऑथेंटिकेशन जैसे टू वे ऑथेंटिकेशन वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है to maintain the cloud security. अब नेक्स्ट फोर्थ टाइप की बात करते हैं साइबर सिक्योरिटी की, that is all related to internet security. ध्यान से समझें, यदि मैं आपसे बात करता हूं कि ऐसी कौन सी साइबर सिक्योरिटी है, which type of cyber security have the major concern with the cyber attack, तो ये होगा फोर्थ कैटेगरी, मतलब चौथी कैटेगरी के तहत इंटरनेट सिक्योरिटी के तहत हम ये जानते हैं कि सबसे अधिक यदि साइबर अटैक से लड़ने वाली यदि कोई साइबर सिक्योरिटी है तो that is type of internet security. क्यों? क्योंकि जितने भी तरह के साइबर अटैक्स हमने देखे थे, नेटवर्क बेस्ड साइबर अटैक्स जैसे हैकिंग, जैसे यदि मैं बात करूं phishing attacks, man in the middle attack, all are related to internet. कहीं ना कहीं डेटा की चोरी, डेटा थेफ्ट करने के लिए, आइडेंटिटी ब्रीच करने के लिए, डिफेमेशन करने के लिए, ऐसे समय पर हम इंटरनेट सिक्योरिटी का ही इस्तेमाल करना जरूरी होता है। मतलब हम नेटवर्क सिक्योरिटी तो कर ही रहे, उसके साथ ही साथ इंटरनेट के द्वारा जब भी नेटवर्क में ट्रेवल करते हुए कोई भी मैलिशियस सॉफ्टवेयर एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट हो रहा होता है तो ऐसे समय पर हमको इंटरनेट सिक्योरिटी का सहारा लेना होता है। जैसे फायरवॉल वगैरह का हम इस्तेमाल करते हैं, विंडोज डिफेंडर का इस्तेमाल करते हैं। इसी इंटरनेट सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए कई सारे प्रोटोकॉल्स को भी बनाया गया, जैसे इंटरनेट प्रोटोकॉल, जैसे ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, जैसे हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। इन प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हुए ही आप इंटरनेट का प्रॉपर तरीके से उपयोग कर पाते हैं। इसका मतलब साफ है कि इंटरनेट सिक्योरिटी जो है वो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है for the in case of cyber attacks. तो कुल मिलाकर के चाहे वो अगेंस्ट इंडिविजुअल हो और या तो फिर अगेंस्ट ऑर्गेनाइजेशन या अगेंस्ट प्रॉपर्टी ही क्यों ना हो, आपको इंटरनेट सिक्योरिटी को ध्यान में रखना अत्यंत आवश्यक है। इंटरनेट सिक्योरिटी की यदि मैं आपसे बात करता हूं, internet security is distinct form of form another form of cyber security simply because of the prevalence and the sheer magnitude of the internet threat. Internet पर आधारित कई सारे तरह के जो साइबर क्राइम्स हैं उनसे बचने के लिए हमें इंटरनेट सिक्योरिटी की अत्यंत आवश्यकता हो जाती है। अब हम बात करते हैं last but not the least fifth type of cyber security, that is end point security. हम इसे दो अन्य नामों से भी जानते हैं। हम इसे जानते हैं end user security, end user security के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा एक नाम और है, that is client client security. यदि मैं इनके नाम से भी जानूं, इनके इन नामों का भी उपयोग करूं, तो भी कहीं ना कहीं मैं बात कर रहा हूं किसकी, एंड पॉइंट सिक्योरिटी की ही बात कर रहा हूं। यदि मैं आपसे बात करता हूं implementing it, end point security, implementing it could be effectively avoid many security threats including the theft of the credential data and the phishing attack and more. यदि मैं आपसे बात करूं कि password, user ID and passwords, तो ये तो आपके एंड पॉइंट पर होता है, ये आपके पास होता है, ये क्लाइंट की जिम्मेदारी होती है कि उसे सुरक्षित रखना है, वो आपके हाईली कॉन्फिडेंशियल डेटा है। यदि वही आपने लीक कर दिया, फिर इनमें से कोई भी सिक्योरिटी आप अप्लाई करो वो तो ब्रीच होना ही होना है हंड्रेड परसेंट। क्यों? क्योंकि आपने ही तो ऑथराइज किया है उस व्यक्ति को कि लो जाओ मेरा यूजर आईडी और पासवर्ड ले जाओ और तुम इस तरह की किसी भी सिक्योरिटी को ब्रीच करते हुए आप अपना काम कर सकते हैं, जो भी मैलिशियस एक्टिविटी परफॉर्म करनी है वो कर सकते हैं। इसका मतलब साफ है एंड पॉइंट सिक्योरिटी जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है इंडिविजुअल लेवल पर भी। मतलब एक व्यक्ति विशेष, एक क्लाइंट, ये एक यूजर को इस बात का बहुत ज्यादा ध्यान रखना होता है कि जो भी उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, हाईली कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है, उसको धोखे से भी किसी अन्य थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं करना होता। और भी इससे संबंधित कई सारे सिक्योरिटी मेजर्स हैं जिनको हम हमारे नेक्स्ट सेशंस में देखेंगे। उन सारी सिक्योरिटी मेजर्स को ध्यान में रखते हुए आप एंड पॉइंट सिक्योरिटी को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। और इसके स्ट्रॉन्ग बना लेने से बाकी ये जो चार सिक्योरिटी मेजर्स हैं ये कहीं ना कहीं अपने आप सुरक्षित हो जाते हैं। तो that's all for today friends. हमने साइबर सिक्योरिटी के तहत ये जाना कि आखिर साइबर सिक्योरिटी क्या होती है और कितने तरह की साइबर सिक्योरिटीज होती है। नेक्स्ट सेशन में हम साइबर सिक्योरिटी किस तरीके से हो सकती है इंडिविजुअल लेवल पर यह भी जानेंगे और ये भी देखेंगे कि इंडिया में किस तरीके से एक बेसिक फ्रेमवर्क तैयार किया गया with the passage of time, और फिर इंडिया जो है वो एक स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ खड़ा हुआ है in case of cyber space. ठीक है फ्रेंड्स, तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। जुड़े रहिए Civil Panda के साथ इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। Thank you so much.